हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Learn Technical में। फिर से दोस्तों लेके आया हूँ नई जॉब की इंफॉर्मेशन। और रिक्रूटमेंट आ रही है HDFC Bank की तरफ से। नए साल की शुरुआत हो चुकी है और बहुत सारी रिक्रूटमेंट है जो कि अलग अलग बैंक की वेबसाइट पर जो है वो डाली जा रही है उन्हीं की तरफ से, और बहुत सारी ऐसी प्राइवेट कंपनीज हैं जहाँ पे अभी रिक्रूटमेंट निकलना शुरू हो जाएगी। सही टाइम पे सही जगह अप्लाई करना ये बहुत ज़रूरी है। अगर आप एलिजिबल होते हैं इस रिक्रूटमेंट के लिए तो ज़रूर आवेदन कीजिएगा। रिक्रूटमेंट स्पेशली जो है वो फ्रेशर्स के लिए है। आप अगर फ्रेशर हैं और HDFC Bank पे जो है वो काम करना चाहते हैं तो वीडियो आपके काम की हो सकती है। अलग अलग लोकेशंस के लिए वैकेंसीज है, अलग अलग पोस्टों के लिए वैकेंसीज हैं, तो खुद भी आके आपको एक बार चेक करना पड़ेगा कि आपको किस स्टेट के लिए आवेदन करना है, किस सिटी के लिए आवेदन करना है और किस पोस्ट के लिए आवेदन करना है। ग्रेजुएट हैं, पोस्ट ग्रेजुएट हैं, यहाँ पे आपको वैकेंसीज मिल जाएगी। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आपको HDFC Bank की official website पर जाकर किन किन पोजीशंस के लिए कैसे कैसे आवेदन करना है। तो शुरू से लेकर लास्ट तक इस वीडियो को कंप्लीट देखेगा ताकि आपको हर एक चीज़ जो है वो समझ में आ जाए। तो यहाँ पे दोस्तों एक रिक्वेस्ट और करना चाहता हूँ कि अगर आपने अब तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं करा तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन जरूर करिए। बहुत सारी ऐसी Job Update है जिनके ऊपर हम लोग वीडियो नहीं बना पाते हैं, उसकी जानकारी हम लोग आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर देते हैं, तो वहाँ पे जाके जो है वो ज्वाइन करना मत भूलिएगा। अब बढ़ते वीडियो में आगे, तो सबसे पहले बता देता हूँ कि यहाँ पे आपको लेफ्ट साइड में एक्सपीरियंस की ऑप्शन दिखेगी। यहाँ पे मैंने जो है वो जीरो से एक साल तक का एक्सपीरियंस सेलेक्ट कर लिया है। अगर आप फ्रेशर हैं तो जीरो से एक, जीरो से चार, जीरो से पाँच सेलेक्ट कर सकते हैं। फिलहाल मैंने जीरो से एक करा है, यानी कि फ्रेशर्स और जिनके पास एक साल का एक्सपीरियंस है वो लोग इन पोजीशंस के लिए आवेदन कर सकते हैं। बाकी अगर आपके पास एक साल से ज़्यादा का एक्सपीरियंस है, दो साल का है, तीन साल का है, तो फिर आप यहाँ पे जो है वो कुछ भी सिलेक्ट कर सकते हैं, ये आपकी मर्जी है। बाकी दोस्तों यहाँ पे अब लोग जो है वो सबसे पहले जैसे ही आप एक्सपीरियंस सेलेक्ट कर लेंगे आपको यहाँ पे राइट साइड पे जो है वही वैकेंसीज दिखेंगी जो कि उसी एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग जो है वो होगी। तो यहाँ पे दोस्तों एटीएम कोऑर्डिनेटर की रिक्रूटमेंट है, ऑपरेशन एग्जीक्यूटिव की रिक्रूटमेंट है, क्रेडिट अंडरराइटर की रिक्रूटमेंट है, उसके अलावा जो है आरसीसी ऑफिसर की रिक्रूटमेंट है, जिसके लिए अलग अलग लोकेशंस में जो है आवेदन मांगे गए हैं। चेन्नई में रिक्रूटमेंट है, उसके अलावा अगर आप नीचे आ जाएंगे तो अहमदाबाद में है, चंडीगढ़ में है, गोरखपुर में है, मुंबई में है, गुजरात में है। उसके अलावा नीचे आते जाइए, लेकिन जितनी नई वैकेंसीज के लिए आप अप्लाई करेंगे उतने आपके सिलेक्शन के चांसेस ज़्यादा हैं। यहाँ पे इस रिक्रूटमेंट की एक और अच्छी बात है कि यहाँ पे आप जिस भी पोजीशन के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं वहाँ पे आप देख सकते हैं कि कितने लोग ऑलरेडी अप्लाई कर चुके हैं। ये भी मैं जो है इसी वीडियो में आपको देखने के लिए बताऊंगा कि कैसे आप जो है वो देख सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों एक के लिए मैं आपको डिस्क्रिप्शन रीड करके और अप्लाई करके बता दूंगा, बाकियों का आप खुद देख लीजिएगा। और अच्छा ये है कि आप अपनी सिटी के लिए आवेदन कीजिए। अगर आप मुंबई से आते हैं तो मुंबई के लिए, अगर दिल्ली से आते हैं तो दिल्ली के लिए जो है आवेदन कीजिए। अभी यहाँ पे सिटी की भी ऑप्शन है, अगर आप फिल्टर करना चाहते हैं यहाँ पे सिटी सेलेक्ट कर लीजिए, जिस सिटी से आप आते हैं, जिस सिटी में आप काम करना चाहते हैं वो सिलेक्ट कर लीजिए, आपको यहाँ पे उसी सिटी में जितनी रिक्रूटमेंट निकली है वही दिखाई देंगी। तो चलिए सबसे पहले एटीएम कोऑर्डिनेटर की रिक्रूटमेंट है, चेन्नई की ये रिक्रूटमेंट है, बाकी आप किसी भी जगह के लिए आवेदन कर सकते हैं इन पोजीशंस के लिए। एटीएम कोऑर्डिनेटर की ये रिक्रूटमेंट है, चेन्नई में लोकेशन रहेगी, जीरो से एक साल तक का एक्सपीरियंस है, यानी कि फ्रेशर्स भी अप्लाई कर सकते हैं और जिनके पास एक साल तक का एक्सपीरियंस है, सिक्स मंथ का भी एक्सपीरियंस है, वो भी अप्लाई कर सकते हैं। मात्र 34 एप्लीकेशंस जो है यहाँ पे गई हैं, यानी कि 34 लोग इसमें जो है वो अप्लाई कर चुके हैं। जब आप अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे 35 जो है वो नंबर हो जाएगा। अगर 10 लोग अप्लाई करते हैं तो यहाँ पे जो है वो 44 हो जाएगा। जॉब डिस्क्रिप्शन में बहुत सारी चीज़ें लिखी गई हैं, ये चीज़ें आप रीड कर लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा कि आपका काम जो है वो क्या रहने वाला है। बाकी जब आपकी सिलेक्शन होती है तो बैंकिंग प्रोडक्ट की, बैंकिंग सर्विसेज की आपको जानकारी होनी चाहिए, जो कि आम इंसान को ज़रूर जानकारी जो है वो होनी चाहिए। Current account, saving account, credit card, debit card, ये बेसिक चीज़ें हैं जिनकी जानकारी आपके पास होनी चाहिए, ताकि आपको जब आपका इंटरव्यू लिया जाए या ऑनलाइन असेसमेंट टेस्ट लिया जाए तो आपको जो है जो पूछा जाए आपको उनके जो है वो क्वेश्चंस आने चाहिए। तो इसके लिए अपने रोल के बारे में, जिस रोल के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं उसके बारे में जानकारी इकट्ठी करना मत भूलेगा। बाकी अगर आप ये सारी डिस्क्रिप्शन रीड कर लेते हैं तो आपको पता चल जाएगा कि आप इसमें एलिजिबल हैं या नहीं हैं। बाकी स्किल्स में उन्होंने साफ साफ लिखा है कि कम्युनिकेशन स्किल्स आपके थोड़े अच्छे होने चाहिए, नॉलेज होनी चाहिए आपको करंट ट्रेंड की फाइनेंशियल इंडस्ट्री में। बेसिकली ये वही बोलना चाहते हैं कि आपको जो है वो फाइनेंशियल सर्विसेज, बैंकिंग प्रोडक्ट की जो है वो जानकारी होनी चाहिए। उसके अलावा दोस्तों जो है वो प्रोसेस नॉलेज यहाँ पे मांगी गई और सेल्स का जो है वो स्किल मांगा गया है। बाकी आप ग्रेजुएट हैं, पोस्ट ग्रेजुएट हैं, यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं। अब दोस्तों अप्लाई करने के लिए आपको सबसे पहले अप्लाई पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ईमेल और पासवर्ड मांगा जाएगा, लेकिन आप चाहें तो यहाँ पे न्यू यूज़र पे क्लिक कर सकते हैं। अभी जो लोग पहले से आवेदन कर चुके हैं वो तो अपना ईमेल पासवर्ड लगा के यहाँ पे लॉगिन कर पाएंगे, लेकिन अगर आप फर्स्ट टाइम यहाँ पे विजिट कर रहे हैं तो आपको न्यू यूज़र पे जाना पड़ेगा। यहाँ आप साइन अप कर सकते हैं अपने रिज्यूम के साथ। बाकी आप न्यू यूज़र पे क्लिक कीजिए, यहाँ पे अपना रिज्यूम अपलोड कीजिए, अपनी प्रोफाइल को रिव्यू करिए, उसके बाद कंप्लीट, ये तीन स्टेप है, तीनों स्टेप फॉलो करके आप सबमिट कर दीजिए। जैसे सबमिट कर देंगे आपकी एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगी। उसके बाद आपको उनके इनविटेशन मेल की वेट करनी है। शॉर्टलिस्टेड करा जाएगा कैंडिडेट को, और जो लोग शॉर्टलिस्टेड होंगे आगे का जो selection process है वो उन्हीं लोगों को बताया जाएगा, सैलरी के बारे में उन्हीं लोगों को बताया जाएगा जो लोग शॉर्टलिस्टेड होंगे। फिलहाल आप सिर्फ आवेदन कर सकते हैं, यानी कि सैलरी के बारे में और आगे का प्रोसेस उन्हीं लोगों को बताया जाएगा जिन लोगों को वो चुन लेंगे, शॉर्टलिस्टेड कर लेंगे। अगर आप शॉर्टलिस्टेड नहीं होते हैं तो आगे की क्या जो है वो प्रोसेस रहने वाला है उसकी जानकारी आपको जो है वो HDFC Bank की तरफ से नहीं दी जाएगी। बाकी अगर आपको अप्लाई करना है तो इसी मेथड से करिएगा। अभी ये मैंने बताया चेन्नई का, इसी तरह आप चाहें तो किसी भी जगह के लिए आवेदन कर सकते हैं। और अच्छा यही है कि आप अपनी स्टेट के लिए, अपनी सिटी के लिए आवेदन कीजिए, क्योंकि वहाँ पे जो है अगर आपको कोई काम मिलता है तो वहाँ की लोकल लैंग्वेज के बारे में जो है वो आपको थोड़ी बहुत जानकारी होनी चाहिए। तो अगर आप जो है वो पंजाब से आते हैं तो पंजाब के लिए आवेदन कीजिए, दिल्ली से आते हैं तो दिल्ली के लिए आवेदन कीजिए। अलग अलग वैकेंसीज है, मैंने आपको एटीएम कोऑर्डिनेटर की बताई है। बाकी आप अगर क्रेडिट अंडरराइटर की रिक्रूटमेंट देखेंगे तो अलग अलग रिक्रूटमेंट है, अलग अलग रिक्वायरमेंट है। तो आप खुद भी आके चेक करिएगा कि आपको किस पोजीशन के लिए आवेदन करना है। बाकी तरीका बिल्कुल यही रहने वाला है जो तरीका मैंने आपको अप्लाई करने का बताया है। तो ये जानकारी दोस्तों दी गई है HDFC Bank की official website पर। अगर आप देखना चाहते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है हमारी वेबसाइट का, वहां पे जाके आप यहाँ पे पहुंच जाएंगे और यहाँ पे जाके आप आवेदन कर सकते हैं। सो यही था दोस्तों आज की इस वीडियो में, यही लिखा गया उनकी वेबसाइट पर। Thank you very much इस वीडियो को देखने के लिए और आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आई होगी, समझ आई होगी। वीडियो से रिलेटेड अगर आपके कुछ क्वेश्चंस हैं कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलेंगे ऐसी किसी नई Job Update के साथ दोबारा से। तब तक आप अपना ख्याल रखिए।